Hello guys, welcome back to my channel. I hope आप अपने visva bharati एग्ज़ाम के लिए अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे। तो आज की वीडियो में मैं आपके लिए लाया हूं एक मोटिवेशनल वीडियो, जिसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कौन-कौन से पर्क्स मिलते हैं visva bharati university जॉब अगर आपको मिल जाती है, और क्या ये जॉब सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब होगी या फिर स्टेट गवर्नमेंट जॉब होगी। और इन पर्क्स को आप जान के इतने ज़्यादा मोटिवेट हो जाएंगे कि कहीं ना कहीं आप चाहेंगे कि अभी ये जॉब किसी भी तरह एक्वायर कर लेते हैं, जिससे हमें ये सारे पर्क्स मिल पाए visva bharati university के। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को और जानते हैं कौन-कौन से अलाउंस और बेनिफिट्स मिलते हैं। अब सबसे पहले आपके मन में डाउट आ रहा होगा, क्या ये पोस्ट जो है स्टेट गवर्नमेंट वाली पोस्ट है या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट वाली पोस्ट है। तो गाइस, visva bharati university जो है आपका, वो एक सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब है। जी हाँ, सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है और जो जो बेनिफिट सेंट्रल गवर्नमेंट में मिलते हैं वो सब आपको मिलेंगे अगर आप visva bharati पोस्ट में, आ, visva bharati के एग्ज़ाम में क्वालिफाई कर लेते हैं। तो अब कौन-कौन से वो पर्क्स हैं जो मिलते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट वाले में, तो वो मैं आपसे इन डेप्थ में डिस्कस करता हूं। सबसे पहले मैं डिस्कस करूंगा आपसे एलटीसी। जी हाँ, लीव ट्रैवल कंसेशन मतलब क्या है, आप हर चार साल में कहीं भी ऑल ओवर इंडिया फ्री में जा सकते हैं। जी हाँ, बाय ट्रेन आप जा सकते हैं और उसका किराया जो है, किराया चाहे आपका कुछ भी हो, आप चाहे अगर आप सपोज वेस्ट बंगाल में आपकी पोस्टिंग रहेगी, आप जाना चाहते हैं तमिलनाडु, तो उसका बाय ट्रेन का किराया और जो एक आपका स्टेशन होगा, जैसे आपको चेन्नई जाना है तमिलनाडु में, तो उसका किराया आपका जो है आपका डिपार्टमेंट या फिर टिकट्स रिम्बर्स हो जाएंगे अगर मोटा-मोटा कहा जाए तो। ठीक है, हर चार साल में ऑल ओवर इंडिया घूमने का मौका है आपके पास। और हर आपका होम टाउन, जी हाँ, हर ऑल्टरनेट पे आपको होम टाउन घूमने का भी मौका है। होम टाउन मतलब जैसे आप वेस्ट बंगाल के हैं और आपको हरियाणा है होम टाउन, तो आपका होम टाउन का ट्रैवल का जो खर्चा है वो आपका टिकट का रिम्बर्स हो जाएगा। जी हाँ, टिकट का रिम्बर्स हो जाएगा, आपका डिपार्टमेंट उतने पैसे आपको वापस कर देगा टिकट के। तो गाइज ये तो बात हो गई एलटीसी की। ठीक है, एलटीसी के बाद आती है बात लीव्स की। जी हाँ, कितनी छुट्टियां परमिसेबल हैं या फिर कितनी छुट्टियां आप ले सकते हैं कि आपका पैसा नहीं कटेगा। ठीक है, तो मैं मोटा-मोटा अगर आपसे कहूं तो आठ सी एल, सी एल मतलब कैजुअल लीव्स होता है, आठ सी एल आपको मिलेगी पूरे एक, अ, साल के अंदर। ठीक है, तीन सौ पैंसठ में से आठ सी एल है। अब ये कैजुअल लीव क्या होती है, मतलब इन केस ऑफ इमरजेंसी आप ले सकते हैं, इसमें प्रायर इंटीमेशन एज सच नहीं चाहिए होती, दस से पंद्रह दिन की। ठीक है, इसमें आप इंस्टेंट में ले सकते हैं, आठ सी एल मिलती है और ये हर साल लैप्स हो जाती हैं। ठीक है, ये कैरी फॉरवर्ड नहीं होती। तो आठ सी एल हो गई। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं आपको और कौन सी मिलती है, वो मिलती है तीस ई एल। ई एल कौन सी होती है, अर्न लीव्स। जी हाँ, ये हर साल आपकी कैरी फॉरवर्ड होगी। अब सपोज अब दो हज़ार तेईस में आपने पाँच ही ई एल ली और पच्चीस ई एल बच गई, तो ये कैरी फॉरवर्ड हो जाएगी आपके 2024 में, ठीक है। 2024 में आपकी कैरी फॉरवर्ड हो गई तो मतलब आप समझ रहे हैं कितना, 2024 की 30 मिल रही है और पिछले साल की 25, तो टोटल आपके पास 55 छुट्टियां हो जाएंगी ई एल की। अर्न लीव्स होती हैं जो आप अर्न करते हैं और वो क्रेडिट हो जाती है नेक्स्ट ईयर में, सी एल वहीं लैप्स हो जाती है, ठीक है। इतना आपको समझ आ गया। अब नेक्स्ट मैं बात करूं और कौन सी छुट्टी मिलती है आपको, 30 मेडिकल। जी हाँ, मेडिकल मीन्स मतलब in case of medical exigency, आपका भगवान ना करे आपका एक्सीडेंट हो जाए, आपको कोई चोट लग जाए या फिर आप बीमार पड़ जाए, तो इस रिगार्ड में आपको मेडिकल की 30 छुट्टियां मिलती हैं। तो गाइस देख रहे हैं आप टोटल कितना हुआ, 30 medical, 30 E L and 8 C L, तो मतलब 68 हॉलीडेज आपको मिलेंगे अगर आप ले सकते हैं तो, या फिर आपकी जो हायर अथॉरिटी है, I repeat guys higher authority, ये नहीं कि आपको ये आपका एकदम से राइट है, अगर आपकी हायर अथॉरिटी अलाउ करेगी तभी आपको ई एल मिलेगी। मेडिकल तो नो डाउट मिल जाती है क्योंकि मेडिकल एक एक्सीजेंसी है, मतलब ये एक एक्ट ऑफ गॉड है, इसमें कोई कुछ रोक तो सकता नहीं, ठीक है। तो आपको 68 मिल गई। और नेक्स्ट अगर मैं बात करूं और कौन-कौन से पर्क्स मिलते हैं, तो पर्क्स आपके दूसरे हैं चिल्ड्रन के। जी हाँ, चिल्ड्रन एजुकेशन के लिए भी आपको पैसे मिलते हैं। मतलब अभी तो सपोज आप अगर यंगस्टर हैं या फिर आप आपकी शादी नहीं हुई है और बच्चे नहीं हैं तो आपको अराउंड नहीं मिलेगा, लेकिन जब आप आपके बच्चे हो जाएंगे तो आपको 25,000 आपको पर चाइल्ड, और पर चाइल्ड कितने, टोटल 2 चाइल्ड पे ही आपको 25,000 मिलता है, ठीक है गाइस। तो 50,000 आपका ऐसे हो गया। बच्चे की पढ़ाई के लिए आप अपना साल में एक बार अपना जो फीस का वो होगा रिसिप्ट वो देंगे और 25,000 पर चाइल्ड आपको रिम्बर्स हो जाएगा। टोटल कितना, 2 चाइल्ड पे, तो 50,000 आपको चिल्ड्रन का हो गया। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है मेडिकल। जी हाँ, इंडिया में लोग एल आई सी तो करवा लेते हैं लेकिन मेडिकल नहीं करवाते। मेडिकल मतलब क्या हुआ कि अगर सपोज कोई बीमार हो गया ना, तो उसके पास मतलब उस फैमिली के पास मेडिकल का एज़ कंपेयर टू आपका एल आई सी से कम होता है इंश्योरेंस का प्रीमियम, लेकिन मेडिकल नहीं कराते। अगर वो बंदा बीमार हो जाता है, कोई भी फैमिली हेड या किसी का, तो 10 लाख 15 लाख ऐसे ही कैंसर, और कैंसर तो आपको भी पता है और आजकल बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो इस वजह से उसका कोई मेडिकल नहीं हो पाता। लेकिन अगर आप इस जॉब को ज्वाइन करेंगे तो आपको मेडिकल सिर्फ आपको ही नहीं, आपके मदर, आपके फादर, आपको, आपकी वाइफ, आपके 2 चिल्ड्रन, जी हाँ 2 चिल्ड्रन हमेशा गवर्नमेंट का है, 2 चिल्ड्रन पे ही आपको मिलता है। और तो आपका बेसिकली कितना हुआ देखिए, 1 2 3 4 और 6, ठीक है, टोटल 6 मेंबर्स का आपको इन मेडिकल कवर मिलता है। और ये मेडिकल का कोई अपर लिमिट नहीं होती, जैसे प्राइवेट एजेंसीज अगर करती हैं तो उनका स्टार्टिंग में 5 लाख 10 लाख इतना कवर अप कैप होती है, बट गवर्नमेंट वाले में कोई कैप नहीं है। आप कितने का भी मेडिकल करवा सकते हैं अपना फुली कवर्ड होते हैं आपके family members, and family members include father and mother too. और ये मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि प्राइवेट एजेंसीज जो होती है ना वो फादर और मदर का आपका नहीं करती, इसलिए मैं कह रहा हूँ, ठीक है। तो लेकिन गवर्नमेंट में क्या है, फादर और मदर का भी हो जाता है। तो आप ये समझिए कितना बड़ा बेनिफिट होगा, आपकी एक जॉब से आपका पूरा परिवार सिक्योर्ड हो गया, समझ रहे हैं ना। मेडिकल तो सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है इंडिया में, तो वो चीज़ आपने वैसे ही कवर कर ली, जस्ट आपने ध्यान से पढ़ा, ठीक है। तो क्यों नहीं आप भी इसीलिए मेहनत कीजिए और मेडिकल अपने परिवार का कवर अप कीजिए, ठीक है। अब नेक्स्ट अगर मैं बात करूं और क्या मिलता है आपको, अब आपको मिलता है दिवाली बोनस। जी हाँ, दिवाली बोनस आपको 6900 के करीब मिलता है, वो आपके दिवाली टाइम पीरियड पे मिलता है। तो गाइज 6900, अ, जिनके लिए बहुत है वो उनके तो बहुत मेहनत करनी चाहिए, लेकिन पैसा कभी भी बुरा नहीं होता, चाहे कम हो या ज़्यादा। 6900 आपको दिवाली टाइम में मिलेगा, ठीक है गाइज। तो ये मैंने आपसे सब कुछ, अ, बता दिया है, कौन-कौन से बेनिफिट्स हैं, कौन-कौन से पर्क्स मिलते हैं आपको अगर आप इस visva bharati university में आप जॉब कोई भी एक्वायर कर लेते हैं तो। और एक और चीज़, अब वहाँ पे आपको ना, आप चाहेंगे तो आपको अकोमोडेशन, जी हाँ अकोमोडेशन भी मिलेगा, लेकिन फिर वही है आपका एच आर ए कट जाता है। जी हाँ, सैलरी का एक कंपोनेंट होता है एच आर ए, वो आपको फिर नहीं मिलेगा। तो आप चाहें तो अकोमोडेशन वहाँ के जो, अ, यूनिवर्सिटी के प्रेमिसेस की स्टाफ क्वार्टर्स की ले सकते हैं, अगर नहीं चाहते तो नहीं ले सकते। ये आपके पे, अ, ये टोटली आपका डिस्क्रिप्शन होता है, आप लेना चाहते हैं नहीं लेना चाहते, आपको बाउंड नहीं किया जाता, ठीक है गाइस। तो अगर वापस से रिवाइज करूं तो क्या-क्या मिलता है, एल टी सी मिल गया, लीव्स का मिल गया आपको, चिल्ड्रन का मिल गया, मेडिकल का मिल गया और दिवाली बोनस मिल गया। और अगर फिर भी आपको इसमें भी कोई डाउट आता है कि कौन सा सर इसमें क्या मिलेगा उसमें क्या मिलेगा, आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपकी क्वेरी रिजॉल्व करने की कोशिश करूंगा। और एक और चीज़ है, मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ तो ला ही रहा हूँ, वो ज़रूर देखिए डेली, जो एक ऐसे क्वेश्चंस जो आपके लिए इस एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तब तक के लिए आपको क्या करना है, आपको इस वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना रेगुलर अपडेट्स के लिए visva bharati एग्जाम पोस्ट के रिगार्ड में। ये था आज का video. Thank you for watching, do like share and subscribe.